जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ECHS Hisar bharti 2024 के बारे में। दोस्तों, आज की जो vacancy निकाली गई है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से निकाली गई है और इसमें सभी भारतीय नागरिक, महिला एवं पुरुष और इसके साथ ही साथ एक्स सर्विसमैन अप्लाई कर सकते हैं। स्पेशली हरियाणा राज्य के कैंडिडेट हैं उनके लिए सुनहरा मौका साबित हो सकता है क्योंकि ये vacancy उनके राज्य में निकाली गई है। तो दोस्तों, इस वीडियो में अप्लाई करने के पहले आपको इस भर्ती के बारे में जानना कुछ बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि जब तक आप लोगों को इस भर्ती के बारे में नहीं पता चलेगा कि भर्ती किस प्रकार की है, इसमें आपका Selection Process क्या रहेगा और इसमें आपकी एजुकेशन Qualification या फिर इस भर्ती से जुड़ी अन्य जानकारी क्या है, तब तक आप लोग डाउट में रहेंगे। तो दोस्तों, उन्हीं सभी चीज़ों को दूर करने के लिए आज के वीडियो में लेके आ रहा हूँ। इसलिए दोस्तों आप लोग इस वीडियो को पूरा देख लेना, जिससे आपको पूरी चीज़ें समझ में आ जाए फिर और आप लोग इसमें आसानी से अप्लाई कर सकें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को और बात करते हैं आज की इस vacancy के बारे में। तो दोस्तों, ECHS Hisar द्वारा vacancy निकाली गई है और दोस्तों ये टोटल 104 पदों के लिए vacancy निकाली गई है। 104 जो नंबर ऑफ पोस्ट है जिसके लिए vacancy निकाली गई है। अब इसके साथ मैं आपको बता दूं इसमें कौन-कौन से पद है जिनके लिए vacancy निकाली गई है। तो Safaiwala, driver, clerk, data entry operator, lab सहायक, लैब तकनीशियन, इतने पदों के लिए vacancy निकाली गई है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन होता है तो आपकी नियुक्ति कौन-कौन से स्थान में होगी। दोस्तों मैंने आपको पहले ही बताया था ये vacancy हरियाणा राज्य में निकाली गई है, तो जाहिर सी बात है आपका जो नियुक्ति स्थल होगा वो हरियाणा राज्य के अंदर ही होगा। तो दोस्तों अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपकी नियुक्ति स्थल भिवानी, हिसार, रोहतक, झज्जर, जींद, फरीदाबाद, लोहारू, चरखी दादरी, बहादुरगढ़ और सांपला, इतने जो डिस्ट्रिक्ट है हरियाणा के, इन्हीं सभी डिस्ट्रिक्ट में आपकी नियुक्ति की जाएगी। ठीक है, इसमें दोस्तों सभी भारतीय महिला, पुरुष एवं भूतपूर्व सैनिक सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। बात करें इसमें माध्यम की कि अप्लाई आप इसमें कैसे कर सकते हैं, तो दोस्तों इसमें ऑफलाइन माध्यम से फॉर्म स्वीकार किए जाएंगे, इसमें ऑनलाइन माध्यम से कोई फॉर्म स्वीकार नहीं किया जाएगा। और दोस्तों इस भर्ती के लिए ऑफलाइन माध्यम से एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं। आप लोग अगर इस vacancy में अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोग इसमें 15 फरवरी 2024 के पहले पहले ऑफलाइन माध्यम से एप्लीकेशन कर सकते हैं। ठीक है, तो डेट का विशेष ध्यान रखें, 15 फरवरी 2024 के पहले पहले आपको एप्लीकेशन कर देना है। तो इच्छुक अभ्यर्थियों को मैं सलाह देना चाहता हूं, अगर आप लोग इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोग इसमें मैक्सिमम 8 या 9 फरवरी तक एप्लीकेशन कर देना, जिससे आपका जो फॉर्म है सही पते पर और सही टाइम पे पहुंच जाए और फिर आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आ सके। ठीक है, बात करें फीस की, तो दोस्तों इसमें general, OBC, EWS, ex serviceman, SC, ST और फीमेल, इन सभी कैंडिडेट को इसमें कोई परीक्षा शुल्क नहीं देना है। ठीक है, इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी परीक्षा होगी। ठीक है, बात करें एज का क्राइटेरिया क्या रखा गया है, तो इसमें दोस्तों 18 से 53 साल एज का क्राइटेरिया रखा गया है। ठीक है, इस चीज को आप लोग बिल्कुल ध्यान रखें। बात करें योग्यता की, तो इसमें 8वीं पास के लिए भी vacancy है और जिनको पढ़ना लिखना आता है उनके लिए भी vacancy है, और जिन लोगों ने अपनी स्नातक परीक्षा पास कर ली है तो उनके लिए भी vacancy है। दोस्तों इसमें कई पदों के लिए vacancy निकाली गई है, तो जाहिर सी बात है सभी पदों के लिए एजुकेशन Qualification अलग-अलग होगी। तो उसके लिए दोस्तों आप लोग जब अप्लाई करना है इसका Notification देख लेना। Notification में हर एक पद के आगे लिखा है कि कौन से पद के लिए कितनी शैक्षिक योग्यता मांगी गई है, तो इस चीज को आप लोग विशेष करके देख लेना।
अब बात आती है आपको फॉर्म के साथ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगा के भेजने हैं। तो दोस्तों आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, शैक्षिक योग्यता जो पद के अनुसार इसमें शैक्षिक योग्यता मांगी है उसके अनुसार आपको अपने सर्टिफिकेट्स लगाने हैं। और एक्स सर्विसमैन को दोस्तों उसमें डिस्चार्ज बुक की फोटोकॉपी भी लगानी पड़ेगी और जिन पद में एक्सपीरियंस मांगा गया है तो उसमें एक्सपीरियंस की भी फोटोकॉपी लगानी पड़ेगी। और इसके अलावा दोस्तों आप किसी भी पद के लिए अप्लाई कर रहे हो, इन सभी पद के लिए मेडिकल प्रमाण पत्र होना जरूरी है। और दोस्तों आप लोग अपना मेडिकल प्रमाण पत्र अपने जिला अस्पताल के सीएमओ से या फिर एसईएमओ से बनवा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो लोग लैब सहायक, लैब टेक्नीशियन या फार्मासिस्ट वगैरह के लिए अप्लाई करेंगे उनके पास मेडिकल, फार्मेसी या लैब रजिस्ट्रेशन का प्रमाण पत्र भी होना चाहिए। तो दोस्तों ये जो डॉक्यूमेंट्स है इन सभी की आपको फोटोकॉपी अपने फॉर्म के साथ अटैच करनी है। और ध्यान रहे आप फॉर्म के साथ जितनी भी फोटोकॉपी अटैच करें सारी फोटोकॉपी आपको सेल्फ अटेस्टेड करनी है, मतलब स्वयं प्रमाणित करना है। बिना स्वयं प्रमाणित किया हुआ कोई भी डॉक्यूमेंट्स मत लगाना, अदरवाइज आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। ठीक है, उसके साथ ही साथ दोस्तों फॉर्म भरते समय आपको कुछ और सावधानियां बरतनी है जिससे आपका फॉर्म गलत ना हो। जैसे कि फॉर्म में कैपिटल लेटर का प्रयोग करना है, उसमें स्मॉल लेटर का प्रयोग नहीं करना है। फॉर्म में कोई कटिंग नहीं करनी, फॉर्म में कोई ओवर राइटिंग नहीं करनी, और अगर आपसे गलती हो जाती है तो फॉर्म में व्हाइटनर का प्रयोग आपको नहीं करना है। इस चीज को विशेष करके ध्यान रखें और सभी डॉक्यूमेंट्स आपको सेल्फ अटेस्टेड करने हैं, इस चीज को भी ध्यान रखें। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं इसमें आपकी चयन प्रक्रिया किस आधार पर होगी। तो दोस्तों इसमें आपका ना ही कोई रिटन परीक्षा होगी और ना ही आपकी कोई फिजिकल परीक्षा होगी। इसमें हर एक पद के लिए आपका सिर्फ और सिर्फ साक्षात्कार होगा, मतलब इंटरव्यू के आधार पर ही आपका सिलेक्शन होगा। ठीक है, और दोस्तों इसका इंटरव्यू 6 से 9 मार्च तक चलेगा, इस चीज को बिल्कुल ध्यान रखना। अब इसके साथ ही मैं जो मुख्य बात है मैं आपको बता दूं, जब दोस्तों आप लोग इस vacancy के लिए एप्लीकेशन कर देंगे तो विद इन 25 टू 1 मंथ आपके पास कॉल या ईमेल आती है तो ही आपकी प्रोफाइल शॉर्ट लिस्ट हुई है, अदरवाइज आपकी प्रोफाइल शॉर्ट लिस्ट नहीं हुई है। क्योंकि दोस्तों इसका इंटरव्यू 6 से 9 मार्च 2024 के बीच में होना है, तो जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट होंगे उन्हीं को सिर्फ कॉल आएगी। इसके अलावा दोस्तों किसी भी कैंडिडेट को इसमें कॉल नहीं आएगी। ठीक है, अब दोस्तों में बात आती है कि ये जॉब किस प्रकार की है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जॉब संविदा के आधार पर निकाली गई है, यह परमानेंट जॉब नहीं है। ठीक है, अब इसमें दोस्तों बात आती है कि इसमें प्राथमिकता किसको दी जाएगी। दोस्तों मैं आपको बता दूं इन सभी पोजीशन के लिए जितने भी पद निकाले गए हैं, Safaiwala, driver, clerk, data entry operator, lab सहायक और लैब टेक्नीशियन और इसके साथ साथ फार्मासिस्ट, इन सभी पद में दोस्तों एक्स सर्विसमैन को मतलब प्राथमिकता दी जाएगी। अगर उनको किसी पद के लिए एक्स सर्विसमैन नहीं मिलेगा तो ही जो सिविलियन कैंडिडेट है जिनके पास आर्मी का एक्सपीरियंस नहीं है उनको मतलब बुलाया जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों ध्यान रहे इसमें एक्स सर्विसमैन को प्रायोरिटी दी जाएगी, उसके बाद ही सिविलियन कैंडिडेट के बारे में विचार किया जाएगा। इस चीज़ को आप लोग बिल्कुल ध्यान रखें, क्योंकि ये चीज़ें सारी आपको कोई बताता नहीं है, फिर बाद में आप लोग अप्लाई कर देते हैं, फिर और आप लोग इंटरव्यू की कॉल का इंतजार करते रहते हैं, मगर आपको कॉल नहीं आती है। तो दोस्तों आप लोगों को सही जानकारी देना मेरा कर्तव्य है, इसलिए मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ कि अगर आप लोग इतना रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि दोस्तों फॉर्म भेजने में थोड़ा बहुत तो खर्चा लगता है सौ पचास रुपये, तो अगर आप उतना रिस्क ले सकते हैं तो ही इसमें अप्लाई करना, अदरवाइज आपको इसमें अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, इस vacancy में एक सर्विसमैन को ही अप्लाई करने दें, सिविलियन कैंडिडेट अप्लाई ना करें। बाकी आपकी मर्जी, अप्लाई इसमें दोनों लोग कर सकते हैं, सिविलियन और एक्स सर्विसमैन दोनों अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, मगर प्रायोरिटी पहले एक्स सर्विसमैन को दी जाएगी, इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान रखें।
बात करें Salary की, तो दोस्तों इसमें हर एक पद के लिए Salary अलग अलग है। कुछ पद के लिए सोलह हज़ार आठ सौ है, कुछ पद के लिए उन्नीस हज़ार सात सौ है और कुछ पद के लिए अट्ठाईस हज़ार सौ रुपये है। ठीक है, इसमें पदों के अनुसार अलग अलग है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जो लोग इसमें फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं वो लोग दोस्तों फॉर्म को 15 फरवरी 2024 के पहले पहले स्वयं के माध्यम से या फिर डाक के द्वारा officer incharge ECHS cell station headquarter Hisar military station Hisar one two five double zero six Haryana, इस पते पर पोस्ट कर सकते हैं। ठीक है, और दोस्तों जब आप लोग फॉर्म पोस्ट करने जाएं, जिस भी लिफाफे में अपने डॉक्यूमेंट्स डालेंगे उस लिफाफे के ऊपर आपको application for the post of लिखना है। आप कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, पोस्ट का नाम भी आपको बड़े वाले लिफाफे के ऊपर बाहर लिखना है और उसमें अपनी कैटेगरी भी लिखना है कि आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। इतना सब कुछ करने के बाद दोस्तों आप लोग इस फॉर्म को 15 फरवरी 2024 के पहले पहले आ, स्वयं जाकर या फिर डाक के माध्यम से पोस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों यह थी जानकारी ECHS Hisar bharti 2024 से संबंधित। आशा करता हूं आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आपको कोई डाउट है नीचे कमेंट करना, मैं कोशिश करूंगा आप लोगों को कमेंट के जवाब देने के लिए। और दोस्तों आप लोग मेरा सपोर्ट करते रहे, जिससे मैं आप लोगों के लिए नई नई भर्ती इसी तरीके से लाता रहूँ और आपको लोगों को जल्दी से जल्दी रोजगार मिल सके। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।